हिल्डे सिनेमा को एक से बढ़कर एक फिल्में देने वाले मश्चूर डिरेक्टर प्रोड्यूसर साजित नाध्यावाला पूरे 54 साल के हो चुके है साल 1992 में जुल्म की हुकूमत से फिल्मी करियर की इनों ने शुरुवात की थी फिलाल बॉल्वुट ब्रेक में इतना ही पर जाते जाते आपको दिखाते इनके फिल्मी करियर से जुड़े कुछ खास बात है बॉल्वुट के फिल्मी डिरेक्टर प्रोडूसर साजित नाध्यावाला अपना तिरपन्वा बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे है 18 फैबुरी 1966 को जन्मे साजित बॉल्वुट को कई हिट फिल्मे दे चुके है सलमान खान के करियर को किक और अक्षय गुमार के हाउस को चार सिरीज से फुल करने वाले साजित है साजित आज बले ही किसी पहचान के मोहताज न हो लिकिन एक टाइम में ऐसा भी था जब परिशानियों ने उनके घर में डेरा जमा लिया था साजित ने दिव्यभारती से शादी की थी साजित दिव्यभारती की मौत के कारण हमेशा कॉंट्रोवर्सी में भी घिरे रहे जिसके बाद साजित ने दूसरी शादी जर्नलिस्ट वारगा खान से की उनके दो बेटे भी है साजित नाजेवाला ने अपने करियर की शुरुवात बतौर एजी टेकनेशन की थी उसके बाद साजित अपने अंकल के प्रड़क्शन हाउस में बतौर सहायक निर्माता की तौर पर काम किया और फिर खुद के प्रड़क्शन हाउस नाटेवाला गांटसन एंटर्टेइन्मेंट चुरू की और 1996 में जीत उनके प्रड़क्शन हाउस की पहले हिट मूव बनी क्या हुआ करन? कुछ समझ में नहीं आ रहा सब कुछ इतना अच्छा लग रहा है क्योंकि तुम मेरे अपने हो हम भी तो तुमसे प्यार करते हैं इस मूवी में लीड डोल में सनी देवल, सलमान खान और करिश्मा कपूर्धी किससे मार दा चाते हो तुम? जिसके बाद चुडवा हर दिल जो प्यार करेगा और मुझसे शादी करोगी भी बड़ी हिट साबित हुई 2007 में आई उनकी मल्टी स्टारर फिल्म हे बेबी ने इनके करियर को एक नया मोड दिया और साजित ने फिर पीछे मुड कर कभी नहीं देखा साजित के हाउसफुल मुवी ने बॉक्स ओफिस पर कमाई के सारे रिकॉर्ड दोगे साथी क्रिटिक्स को भी फिल्पी नारीब करने के लिए मजबूर कर दिया हाउसफुल के बाद साजित की गाड़ी निकल पड़ी जिसके बाद 2014 में साजित ने फिल्म किक से बॉलवूच में प्रडूसर बन कर जबू किया इस फिल्म ने वॉक्स ओफिस पर सोन करोर से उपर की कमाई की फिल्में सल्मान खान और चाक लिए जोल में नसर आये थे किक मूवी की सक्सेस के बायाद साजुद ने फैंटम, तमाशा, बागी, हाउसफुल 3, जिशुम, रंगून, जुडवा 2, बागी 2, कलंग, सूपर 30, छिछोरे और हाउसफुल 4 जैसी सूपरीट मूवीज को प्रोड्यूस किया कर दो खुएएएँ हुएएज झाल झाल